Hello guys, again welcome you all to my YouTube channel Coding Pedia. Guys फिर से मैं हाजिर हूँ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ में, जिसमें हम आज देखेंगे कि psychotherapy से रिलेटेड क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, आज के टाइम पे psychotherapy से क्वेश्चन पूछा जा रहा है अपने एग्जाम में, तो मेरा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा पूरा वीडियो देखिएगा, मैं आपको सारा कुछ समझा दूंगा। psychotherapy से रिलेटेड क्वेश्चंस को आप जल्द से जल्द कैसे सॉल्व करोगे, क्या चीज़ें हैं जहाँ पे आपको फोकस करना है और कैसे अपने आप राइट आंसर तक पहुँचोगे बहुत जल्दी। ठीक है, इस वीडियो में सारा कुछ आपको बताने वाला हूँ डिटेल में, तो रिक्वेस्ट है बस वीडियो को पूरा देखिएगा। ठीक है, यहाँ पे हम ये बात करेंगे कौन सा कोड हम कब कोड करते हैं, हम सारा कुछ देखने वाले हैं, कोड्स का डिस्क्रिप्शन क्या रहेगा। ठीक है, सारी चीज़ें आज की वीडियो में आपको एक्सप्लेन करके दूंगा रिलेटेड टू psychotherapy, और बताऊंगा कि कौन सा कोड हम कौन से टाइम पे कोड करते हैं, क्या चीज़ हमें देखनी है जिससे हम अपने राइट आंसर तक बहुत जल्दी पहुंचेंगे। सो रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरा देखिएगा, आपको ईजी समझ में आ जाएगा इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को आप कैसे सॉल्व करोगे। Without doing any further delay let's get started.
Hello guys, आज की वीडियो में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूँ रिलेटेड टू medicine चैप्टर, जो कि हमारा क्या है, psychotherapy. ठीक है, इस टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, आप इसके क्वेश्चंस को ईजिली कैसे सॉल्व करोगे। ठीक है, इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आज के टाइम पे पूछा जा रहा है, इसलिए मैं इस टॉपिक को आपको डिटेल में समझाऊंगा, इसके क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है इसमें, आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि हमारे कौन से कोड्स किसके लिए कोड करने होते हैं हमें। ठीक है, तो देखो हमारा जो कोड है nine zero eight three two, nine zero eight three three, nine zero eight three four, ये हमारे किसके लिए आते हैं, psychotherapy के लिए, इंडिविजुअल पेशेंट के लिए। ठीक है, और जो हमारी psychotherapy रहेगी वो फेस टू फेस रहेगी। ठीक है, तो ये पैराग्राफ आप पढ़ लेना बुक में, ये इंपॉर्टेंट है, जिससे आपको समझ में आएगा कि ये कोर्स हमारे किसके लिए आते हैं, इंडिविजुअल पेशेंट की psychotherapy के लिए। ठीक है गाइस, पहली चीज़ ये पढ़ लेना। दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंपॉर्टेंट क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस, वो ये है कि आपको ये वाला पैराग्राफ पढ़ना है। ठीक है, इस पैराग्राफ में क्या है, आपको ये पता चलेगा कि कौन से कोड की कितनी टाइम रेंज है, मतलब कितना टाइम रेंज रहेगा तो हम कौन सा कोड कोड कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मान लो हमारा कोड है nine zero eight three two, ठीक है, ये हमारा कोड है, इसकी जो टाइम रेंज है वो कितना है, सोलह से सैंतीस मिनट दे रखा है। ठीक है, यहाँ पे देखो दे रखा है ना सोलह से सैंतीस मिनट। अगर मान लो आपके क्वेश्चन में दे रखा है कि psychotherapy हो रही है, इंडिविजुअल पेशेंट है, ठीक है, और उसका टाइम रेंज क्या है, थर्टी फाइव मिनट है psychotherapy का, और इस टाइम को देखोगे आप तो हमारा ये किसके बीच में आता है, सोलह से सैंतीस मिनट के लिए, तो जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो रहेगा नाइन ज़ीरो एट थ्री टू। ठीक है, और जो कोड है हमारा सोलह से सैंतीस मिनट, इसको भी हम नाइन ज़ीरो एट थ्री थ्री के लिए भी कोड करते हैं, बट जो हमारा कोड है नाइन ज़ीरो एट थ्री थ्री, ठीक है, ये हम जब कोड करेंगे जब हमारे सिनारियो में क्या होगा, psychotherapy होगी, ठीक है, और उसके साथ में क्या होना चाहिए, इवेल्युएशन एंड मैनेजमेंट होना चाहिए। ठीक है, ये जो कोड है हमारा nine zero eight three three, nine zero eight three six, nine zero eight three eight, ये तीनों कोड्स हमारे किसके लिए होते हैं, psychotherapy plus E N M, मतलब कि इवेल्युएशन एंड मैनेजमेंट वहाँ पे होगा जब हम इन कोड्स को कोड करेंगे, ठीक है। और ये जो कोड है हमारा nine zero eight three two, nine zero eight three four, nine zero eight three seven, ये हम जब कोड करते हैं जब हमारे सिनारियो में केवल क्या होगा, psychotherapy होगी और टाइम रेंज होगा, ठीक है। यहाँ पे ई एन एम वाला कोई भी कंसेप्ट नहीं होगा, ठीक है। टाइम रेंज का बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा कि कौन सा कोड हम कब कोड करते हैं, ठीक है। बस ये टाइम रेंज आपको देखना पड़ेगा, इन टाइम रेंज के हिसाब से ही आप इजीली इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। विद एग्जांपल मैं आपको सारी चीज़ समझाऊंगा। अब हम इन कोड्स को थोड़ा सा देख लेते हैं कौन सा कोड हम कब कोड करते हैं, ठीक है। तो देखो पहला कोड देखो हमारा दे रखा है नाइन जीरो एट थ्री टू, ठीक है। तो ये कोड है हमारा, ये किसके लिए आता है, psychotherapy थर्टी मिनट्स के लिए, ठीक है। तो देखो मैंने जैसा आपको स्टार्टिंग में बताया था, जो हमारा कोड है नाइन जीरो एट थ्री टू, ये केवल psychotherapy के लिए होता है, ठीक है। और इसमें मान लो ये थर्टी मिनट्स के लिए दे रखा है, कभी कभी क्या आपको डायरेक्ट थर्टी मिनट दे देगा क्वेश्चन में कि psychotherapy हुई है थर्टी मिनट के लिए हुई है, तो आपको पता है डायरेक्ट आप कोड कर दोगे नाइन जीरो एट थ्री टू, ठीक है। अगर मान लो यहाँ पे थर्टी मिनट्स की जगह थर्टी फाइव मिनट होता तो क्या है स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, आप क्या देखोगे, टाइम रेंज देखोगे। जैसा कि हमारे कोड के आगे दे रखा था नाइन जीरो एट थ्री टू के आगे जो टाइम रेंज है वो सोलह से सैंतीस मिनट है, ठीक है। आप क्या देखोगे, आप देखोगे ये वाला पैराग्राफ, ठीक है। अगर आपका एग्जैक्ट टाइम मैच नहीं करता है तो आप ये पैराग्राफ देख लोगे और आपको ईजिली समझ में आ जाएगा किसके साथ में कौन सा कोड जाएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कि जो नाइन जीरो एट थ्री टू है हम कब कोड करते हैं, जब हमारे सिनारियो में क्या होगा, psychotherapy होगी, थर्टी मिनट होगा, या मान लो ये वाला टाइम रेंज होगा तो हम ये वाला कोड कोड करेंगे, ठीक है। और जो हमारा कोड है नाइन जीरो एट थ्री थ्री, ये हमारा किसके लिए आता है गाइस, ये आता है psychotherapy, टाइम हमारा थर्टी मिनट्स वही है, ठीक है। विद क्या है, ई एन एम। जैसा कि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि जो हमारा नाइन जीरो एट थ्री थ्री कोड है, नाइन जीरो एट थ्री सिक्स है और एट थ्री एट है, ये हमारे किसके लिए आते हैं, विद ई एन एम, ठीक है। आपके सिनारियो में psychotherapy होगा, विद ई एन एम होगा और वहाँ पे कुछ टाइम दे दिया होगा, तो आप उसके अकॉर्डिंग क्या है इन कोड्स में से कोई भी कोड कोड करोगे, ठीक है। वो टाइम देखोगे और अपना मैच करोगे कौन सा कोड किस टाइम के अकॉर्डिंग मैच कर रहा है, ठीक है। अगर एग्जैक्ट टाइम मैच नहीं करता तो आप क्या देखोगे, टाइम रेंज देखोगे, ठीक है गाइस। इस तरीके से आप देखोगे। और आपको एक चीज़ और समझ में आनी चाहिए कि ये सारे जो कोड्स हैं वो किसके लिए, इंडिविजुअल psychotherapy के लिए, ठीक है, जो कि हमारी होती है फेस टू फेस, ठीक है गाइस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। कुछ और कोड्स भी हैं psychotherapy के, तो देखो यहाँ पे दे रखा है जो हमारे इंपॉर्टेंट कोड्स हैं कुछ और psychotherapy के, वो है nine zero eight three nine, nine zero eight four zero. ये किसके लिए है गाइस, ये हमारे आते हैं psychotherapy फॉर क्राइसिस, ठीक है। पहली सिक्सटी मिनट्स के लिए जाएगा नाइन जीरो एट थ्री नाइन, ठीक है, और अगली एडिशनल थर्टी मिनट्स के लिए हम कोड करते हैं जो हमारा एड ऑन कोड है नाइन जीरो एट फोर जीरो, ठीक है। तो आपको ये चीज़ समझ में आनी चाहिए। देखो यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, psychotherapy less than thirty minutes, ठीक है।
तो हम उस टाइम पे क्या कोड करेंगे, वहाँ पे हम कोड करेंगे कोड रेंज 90832 से लेके 90833, ठीक है। और जब हमारा 833 होगा तो वहाँ पे क्या होगा, हमारा ई एन एम भी होगा, जैसा कि हमारे कोड के साथ में दे रखा है। ये वाला कोड हम जब कोड करते हैं जब हमारा इवेल्युएशन एंड मैनेजमेंट हो रहा होगा सिनारियो में, ठीक है। तो देखो ये भी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा इस पैराग्राफ को भी आप देख लीजिएगा। अभी देखो और भी चीज़ें हैं कुछ, यहाँ पे देखो कुछ कोड्स भी हमने फैमिली psychotherapy के लिए, जो कि हमारे कौन कौन से हैं, जिसमें हमारा आता है 90847, ठीक है, ये वाला कोड आता है हमारा 90849, ये कोड आता है हमारा। ये हमारे किसके लिए आते हैं गाइस, ये हमारे आते हैं फैमिली psychotherapy, मतलब कि ये समझ लो ये भी psychotherapy के कोड्स हैं, पर ये इसमें आपको पता चलेगा पर्टिकुलरली ये किस किस के लिए हम कोड करते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो मैंने चीज़ें हाईलाइट की हैं इनको भी पढ़ लो, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो हमारा कोड है 90849, ये हमारा मल्टीपल फैमिली ग्रुप psychotherapy के लिए होता है, ठीक है। 90853 ये आता है ग्रुप psychotherapy के लिए, more than multiple family group, उसके लिए हम ये वाला कोड कोड करते हैं, ठीक है। अब हम इसके कुछ क्वेश्चंस देखेंगे जिससे आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग लगेगी कि हमारा कैसे राइट आंसर जाएगा, और हम देखेंगे किस टाइप के क्वेश्चन इससे रिलेटेड आ सकते हैं, उनको हम कैसे जल्द से जल्द सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो देखो पहला क्वेश्चन पढ़ो, the Smith family is presented for family psychotherapy, ठीक है। तो यहाँ पे किसके लिए आई है, फैमिली psychotherapy के लिए, ठीक है। तो इंडिविजुअल psychotherapy तो नहीं हो रही है, तो मतलब वो वाला कोड रेंज नहीं कोड होगा। और यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे दूसरी दो फैमिली भी हैं, ठीक है। अगर हम कोड देखेंगे 90849, ठीक है, तो ये किसके लिए आता है गाइज, ये आता है हमारा मल्टीपल फैमिली ग्रुप psychotherapy के लिए, ठीक है। और हमारे सिनारियो में यही चीज़ हो रही है, ठीक है। हमारे सिनारियो में क्या हो रहा है, मल्टीपल ग्रुप psychotherapy हो रही है ना। तो देखो कैसे हो रही है वो आपको समझ में आ गया, फैमिली हो रही है, उसके साथ में अदर फैमिलीज भी हो रही हैं, तो क्या हो गया, मल्टीपल ग्रुप psychotherapy हो गई। तो हमारा राइट आंसर डायरेक्ट जाएगा इसमें कौन सा, 90849। ये तो ईजी क्वेश्चन है, डायरेक्ट आप कर सकते हो, ठीक है। अब थोड़ा सा ट्रिकी देखो यहाँ पे ये है, जैसा कि देखो ये क्वेश्चन पढ़ो, यहाँ पे क्या है, इंडिविजुअल psychotherapy हो रही है, ये हमें समझ में आ गई, ठीक है। यहाँ पे psychotherapy के अलावा क्या दे रखा है, यहाँ पे केवल टाइम दे रखा है, वो है हमारा 35 मिनट्स, ठीक है। अब हमें एक चीज़ पता चल गई कि हमारा क्या क्या दे रखा है, psychotherapy दे रखी है, उसके साथ में 35 मिनट्स दे रखा है, ठीक है गाइस। अगर आप कोड देखोगे 90839, 90834, 90846 और 90832, ठीक है। तो देखो सबसे पहले आप एलिमिनेट करो, तो जो कोड है हमारा 90834, ये हमारा किसके लिए आता है गाइस, ये आपको पता है 90834 किसके लिए आता है, ये हमारा आता है गाइस psychotherapy कितने टाइम के लिए, 45 मिनट्स के लिए, ठीक है। बट हमारे सिनारियो में क्या है, हमारा टाइम 35 मिनट्स, ठीक है। और अगर आप इस कोड का टाइम रेंज भी देखोगे 834 का, तो वो हमारा क्या है, 38 मिनट्स से लेके 52 मिनट्स तक, ठीक है। तो ये हमारा टाइम रेंज में भी मैच नहीं कर रहा। अगर आप टाइम रेंज देखोगे तो वो हमारा क्या है, वो मैच करेगा 16 मिनट्स टू 37 मिनट्स वाले कोड में, जो कि हमारा क्या है 90832, ठीक है। आपको समझ में आ गया, हमारा टाइम जो मैच कर रहा है वो मैच कर रहा है इस कोड के साथ में, जो कि हमारा क्या है, nine zero eight three two. जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था गाइस, ये जो पैराग्राफ है काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ठीक है। इसको बहुत अच्छे से देख लीजिएगा, टाइम रेंज कौन सी दे रखी है किस कोड के लिए, ठीक है। तो देखो अगर डायरेक्ट देखोगे तो डायरेक्ट ही आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। आपको बस वही पैराग्राफ देखना है, उसमें आपको बस ये देखा है आपने कि आपके सिनेरियो में psychotherapy दे रखी है, psychotherapy के साथ में टाइम दे रखा है, ठीक है, psychotherapy के साथ में टाइम दे रखा है थर्टी फाइव मिनट्स, ठीक है। तो आप डायरेक्ट अगर टाइम रेंज मैच करोगे तो डायरेक्ट आपका राइट आंसर मिलेगा नाइन ज़ीरो एट थ्री टू, ठीक है। अगर मान लो सेम क्वेश्चन है, ठीक है, सेम क्वेश्चन यही है, इसके साथ में बस क्या है एक चीज़ और होती यहाँ पे कि पेशेंट के साथ में ई एन एम होता, इवेल्युएशन एंड मैनेजमेंट और हो रहा होता यहाँ पे इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो उस टाइम पे आपका क्या आंसर जाता, तो उस टाइम पे आपका ये वाला आंसर नहीं जाता, उस टाइम पे हम देते नाइन ज़ीरो एट थ्री थ्री वाला कोड। वो क्यों देते, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था गाइस, जो हमारा कोड है नाइन ज़ीरो एट थ्री थ्री, ये हमारा किसके लिए आता है, psychotherapy विद ई एन एम, ठीक है। और टाइम अगर मान लो थर्टी फाइव मिनट्स होता तो ये टाइम रेंज हमारा इसी के साथ में मैच करता, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था जो हमारा कोड है नाइन ज़ीरो एट थ्री थ्री, इसको हम कोड कर सकते हैं सिक्सटीन टू थर्टी सेवन मिनट के टाइम के बीच में, ठीक है। और हमारा ये ई एन एम का है। और जैसा कि मैंने आपको एग्जाम्पल से समझाया था अभी कि अगर मान लो इस क्वेश्चन में केवल ई एन एम और होता प्लस में, जैसे मान लो इस क्वेश्चन में ई एन एम हो रहा होता तो हमारा कोड जाता नाइन ज़ीरो एट थ्री थ्री, ठीक है गाइस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप psychotherapy के क्वेश्चंस को ईजिली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चीज़ें जो हैं मैंने आपको सिंपल वे में बता दी हैं, आई होप आपको समझ में भी आ गया होगा कि कैसे आप psychotherapy से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। तो गाइस आज की वीडियो में केवल इतना ही। If you like my video please hit the like button, share and subscribe my channel for further video related to cpc exam. Thank you guys.